श्री गनेशाय नमाहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्थिती ले कर आती है और इस वजे से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करत और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं चंद्रमा आपकी कुंडली के पांच्वे स्थान में रहेंगे जी हाँ पांच्वे भाव में चंद्रमा के होने से ये आपके लिए सबसे बहतरीन समय होगा चंद्रमा के पाचवे भाव में होने से आप काफी अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे इस समय में आपकी आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी खर्चे कम होंगे और इंकम ज्यादा होगी मन पसंद रहेगा कोई टेंशन नहीं होगा सुबै से ही आप जोश में रहोगे उत्साह में रहोगे इस समय में आपके रुके हुए सारे पेंडिंग काम पूरे हो जाएंगे आपको पारिवारिक सुख मिलेगा पीता का सपोर्ट भी विशेश कर इस समय में आपको मिल रहा है इस समय में आपके बिजनेस में उन्नती दिखेगी आर्थिक स्तिती और मजबूती की और बढ़ेगी उधार दिये हुए या अटके हुए जो पैसे हैं वो आपको वापस मिल सकते है अटके हुए काम पूरे करने के लिए समय काफी अच्छा है दामपत्य जीवन में मधूरता रहेगी घर में खुशनुमा माहोल रहेगा इस दिन फैमिली के साथ समय व्यतित करना काफी अच्छा रहेगा आप भी खुश होगे और आपके फैमिली वाले भी काफी खुश रहेगे किसी तरह का टेंचन या प्रेशर इस दिन आप पर नहीं रहेगा अच्छे समय का अच्छा फाइदा जरूर उठाए लव लाइप में अपने पार्टनर को खुश करने के लिए समय अच्छा है पार्टनर के साथ आप समय व्यतित कर सकते है लाइप के बारे में मिलकर कोई अच्छा डिसिजन भी ले सकते है आज खर्चे नहीं होगे लेकिन आए अच्छी रहेगी स्टूडेंस के लिए भी समय अच्छा है अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस रखे और अच्छे समय का पूरा लाब उठाए ये समय आपके पढ़ाई के लिए भी इंपोर्टेंट है और समय आपके लिए अच्छा भी है तो पूरा लाब जरूर उठाए जम के पढ़ाई करे अच्छे रिजर्स जरूर आएंगे आज आपको स्वास्ते भी परिशान नहीं करेगा पूरानी परिशानियों में भी सुधार दिखेगा ये समय सरकारी कामों को पूरा करने के लिए उपयुकत है सारे सरकारी काम इस وقت पूरे हो जाएगे इस समय में सरकार की तरप से मान पतिष्ठा मिल सकती है जो लोग राजनिती में हैं, उनके लिए ये दिन काफी शुब रहेगा, इस समय अचानक से धनकी प्राप्ति भी होने के योग बन रहे हैं यानि जो लोग shares में invest करते हैं उन्हें मुनाफ़ा हो सकता है इस समय में गुप्त धन मिलने के भी योग बन रहे हैं हो सकता है कोई lucky draw या इनाम इसमें भी आपको कोई फायदा हो जाए इस समय में आप काम करने के नए जरिय भी खोच पाएंगे इस दिन आपकी बुद्धी तीवरगती से काम करेगी यात्राओं के लिए भी ये समय अच्छा है यात्रा पर जाते है तो यात्राई लाबकारी रहेगी आपके बिजनेस के लिए प्रोफेशन के लिए अगर आप यात्रा करते है तो वो आपको काफी लाबदाय करेगी वहाँ से आपको धन कमाने का भी मोका मिल सकता है निवेश करने के लिए और कोई महतोपुर्ण निरने के लिए भी समय अनुकुल है इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा देली अक्टिविटी चुरू रखे योगा करे प्रानयाम करे सुबे का टहलना जारी रखे अपने डायट पर ध्यान दे खुद भी स्वस्त रहे और आपके अपनों को भी स्वस्त रखे इस दिन लाल रंका इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और एक अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दर असल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते है दोस्तों काफी लोग के सामने ही जूते या चपल डाइरेकली उतार देते है दोस्तों ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगये पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्ता उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बा तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते है तो हमारी उन्नती होना बहुत ही हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन आईना तस्वीरे इलेक्ट्रोनिक सामान सोफा कुर प्रवेशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। व्यक्ति के मन में चिड़ चिड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है। आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है। इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चिड़ों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है। इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है। दोस्तों एक और खास बात है। हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है। जी हाँ वो अशुब माना जाता है। घर में मकडी का जाला होना अशुब हैं इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं। क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साब सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते हैं तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्थिया जो घर के मंदिर में है बस वहाँ तक सिमीत है अगर आपके घर के शूकिस में भी वो मुर्थिया रखी है कुछ फोटो रखे दे उनने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम maintain नहीं कर पाते, साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ, इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटनाए घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरकी ला सकते है, धन ला सकते है लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद